कफन, जुपड़ी के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाप बैठे हुए थे और अंदर बेटे की जवान बीबी बुध्या प्रसव वेधना में पच्छाड खा रही थी। रह रहकर उसके मुझ से ऐसी दिल हिला देने वाली आवाज निकलती थी कि दोनों कलेजा थाम लेते थे। जाडों की रात थी, प्रकृती सन्नाटे में दूबी हुई, सारा गाव अंधकार में ले हो गया था। गीसु ने कहा, मालूम होता है, बचेगी नहीं, सारा दिन दौरते हो गया, जा देख तो आ, माधव चिरकर बोला, मर नहीं है तो जल्दी मर क्यू नहीं जाती, देख कर क्या करून, तू बड़ा बेदर्ध है बे, साल भर जिसके साथ सुख चैन से रहा, उसी के साथ इतनी बेवफाय, तो मुझसे तो उसका तडपना और हाथ पांव पटकना नहीं देखा जाता, चमारों का कुनबा था और सारे गाव में बदनाम, गीसु एक दिन काम करता तो तीन दिन आराम करता, माधव इतना कामचोर था कि आध घंटे काम करता तो घंटे भर चिलम पीता, इ जब दो चार फाके हो जाते तो घीसु पेर पर चड़कर लकडियां तोड़ लाता और माधव बाजार से बेच लाता और जब तक वो पैसे रहते, दोनों इधर उधर मारे मारे फिरते, गाव में काम की कमी न थी, किसानों का गाव था, मेहनती आदमी के लिए पचास काम थ है, मगर इन दोनों को उसी वक्त बुलाते, जब दो आदमियों से एक का काम पाकर भी संतोश कर लेने के सिवा और कोई चारा न होता, अगर दोनों साधू होते, तो उन्हें संतोश और धैर्य के लिए सयम और नियम की बिलकुल जरूरत न होती, ये तो इनकी प्रकृती थी विचित जीवन था इनका, घर में मिट्टी के दो चार बरतन के सिवा कोई संपत्ती नहीं, फटे चितरों से अपनी नगनता को ढ़ांके हुए जिये जाते थे, संसार की चिंताओं से मुक्त, तैस से लदे हुए, गालियां भी खाते, मार भी खाते, मगर कोई गम नहीं दीन इतने की वसूली की बिलकुल आशा न रहने पर भी लोग इन्हें कुछ न कुछ कर्ज दे देते थे मटर, आलू की फसल में दूसरों के खेतों से मटर या आलू उखाड लाते और भून भान कर खा लेते या दस पांचूख उखाड लाते और रात को चूसते गीसू ने इसी आकाश वृत्ती से साथ साल की उम्रकाट दी और माधव भी सपूत बेटे की तरह बाफी के पद चेहनों पर चल रहा था बलकि उसका नाम और भी उजागर कर रहा था इस वक्त भी दोनों अलाव के सामने बैठकर आलू भून रहे थे जो की किसी खेट से खोद लाए थे गीसू की स्त्री का तो बहुत दिन हुए देहांथ हो गया था माधव का ब्याह पिछले साल हुआ था जब से ये औरत आई थी उसने इस खांदान में व्यवस्था की नीव डाली थी और इन दोनों बेगेरतों का दोजक भरती रहती थी जब से वहा आई ये दोनों और भी आलसी और आरामतलब हो गये थे बलकि कुछ हकड़ने भी लगे थे कोई कार्या करने को बुलाता तो निर्ब्याज भाव से दुगुनी मजदूरी मानते वही औरत आज प्रसव वेदना से मर रही थी और ये दोनों इसी इंतजार में थे कि वह मर जाए तो आराम से सोएं गीसू ने आलू निकाल कर छीरते हुए कहा जाकर देख तो क्या दशा है उसकी चुरेल का फिसाद होगा और क्या यहां तो वो जहा भी एक रुपया मानता है माधव को भाय था कि वो कोट्री में गया तो घीसू आलूओं का बड़ा भाग साफ कर देगा बोला मुझे वहां जाते डर लगता है डर किस बात का है मैं तो यहां हूँ भी तो तुम ही जाकर देखो न मेरी औरत जब मरी थी तो मैं तीन दिन तक उसके पास से हिला तक नहीं था और फिर मुझ से लजाएगी की नहीं जिसका कभी मुझ नहीं देखा आज उसका उभरा हुआ बदन देखूं उसे तन की सुध भी तो नहोगी मुझे देख लेगी तो खुलकर हाथ पाँव भी ना पटक सकेगी मैं सोचता हूँ कोई बाल बच्चा हो गया तो क्या होगा सोंच गुर्ट तेल कुछ भी तो नहीं है घर में सब कुछ आ जाएगा भगवान दे तो जो लोग अभी एक पैसा नहीं दे रहे हैं वे ही कल बुलाकर रुपे देंगे मेरे नौ लड़के हुए घर में कभी कुछ न था मगर भगवान ने किसी ना किसी तरह बेरा पार ही लगाया जिस समाज में रात दिन मेहनत करने वालों की हालत उनकी हालत से कुछ बहुत अच्छी न थी और किसानों के मुकाबले में वे लोग जो किसानों की दुरबलताओं से लाब उठाना जानते थे कहीं ज्यादा संपन थे वहां इस तरह की मनोवरत्ती का पैदा हो जाना कोई अच्रज की बात न थी हम तो कहेंगे गीसु किसानों से कहीं ज्यादा विचारवान था और किसानों के विचार शून्य समू में शामिल होने के बदले बैठक बाजों की कुछ सित मंदली में जामिला था हाँ उसमें ये शक्ती न थी कि बैठक बाजों के नियम और नीती का पालन करता इसलिए जहां उसकी मंदली के और लोग गाव के सरगना और मुखिया बने हुए थे उस पर सारा गाव उंगली उठाता था फिर भी उसे ये तस्कीन तो थी ही कि अगर वो फटेहाल है तो कम से कम उसे किसानों की सीजी तोड मेहनत तो नहीं करनी पड़ती और उसकी सरल्ता और निरिहता से दूसरे लोग बेजा फाइदा तो नहीं उठाते दोनों आलू निकाल निकाल कर जलते जलते खाने लगे कल से कुछ नहीं खाया था इतना सब्र ना था कि ठंडा हो जाने दे कई बार दोनों की जबाने जल गई छिल जाने पर आलू का बाहरी हिस्सा जबान, हलक और तालू को जला देता था और उस अंगारे को मुँ में रखने से जियादा खेरियत इसी में थी कि वो अंदर पहुँच जाए वहां उसे ठंडा करने के लिए काफी सामान थे, इसलिए दोनों जल्द जल्द निगल जाते, हालांकि इस कोशिश में उनकी आँखों से आंसु निकल आते गीसु को उस वक्त ठाकुर की बारात याद आई, जिसमें 20 साल पहले वह गया था उस दावत में उसे जो त्रिप्ती मिली थी, वो उसके जीवन में एक याद रखने लायक बात थी, और आज भी उसकी याद ताजी थी, बोला, वो भूज नहीं भूलता तब से फिर उस तरह का खाना और भर पेट नहीं मिला, लड़की वालोंने सबको भर पेट पूरियां खिलाए थी, सबको, छोटे बड़े सबने पूरियां खाई और असली गी की, चतनी, रायेता, तीन तरह के सूखे साग, एक रसेदार तरकारी, दही, चतनी, मिठाई, अ अब क्या बताऊं कि उस भोज में क्या स्वाद मिला, कोई रोक टोक नहीं थी, जो चीज चाहो, मांगो, जितना चाहो खाओ, लोगोंने ऐसा खाया, ऐसा खाया, कि किसी से पानी ना पिया गया, मगर परोसने वाले हैं कि पतल में गर्म गर्म, गोल गोल सुवासित कचोरिय डाल देते हैं, मना करते हैं कि नहीं चाहिए, पतल पर हाथ रोके हुए हैं, मगर वहें कि दिये जाते हैं, और जब सबने मूँ धो लिया, तो पान इलाइची भी मिली, मगर मुझे पान लेने की कहा सुध थी, खड़ा हुआ ना जाता था, चटपट जाकर अपने कंबल प खिलाएगा, वो जमाना दूसरा था, अब तो सब को किफायत सूझती है, शादी ब्याह में मत खर्च करो, क्रिया कर में मत खर्च करो, पूछो, गरीबों का माल बटोर बटोर कर कहां रखोगे, बटोरने में तो कमी नहीं है, हाँ, खर्च में किफायत सूझती है, तुमने मेरा आधा भी नहीं है आलू खाकर दोनों ने पानी पिया और वहीं अलाव के सामने अपनी धोतियां उलकर पाँव पेच में डाले सो रहे जैसे दो बड़े बड़े अजगर गेंडुलिया मारे पड़े हूँ और बुदिया अभी तक कराह रही थी दो सवेरे माधव ने पथ हो रही थी उसके पेच में बच्चा मर गया था माधव भागा हुआ घीसू के पास आया फिर दोनों जोर जोर से हाई हाई करने और च्छाती पीचने लगे पड़ोस वालों ने ये रोना धोना सुना तो दोड़े हुए आय और पुरानी मर्यादा के अनुसारे को समझाने लगे मगर जियादा रोने पीचने का अफसर ना था काफन की और लकडी की फिक्र करनी थी घर में तो पैसा इस तरह गायब था जैसे चील के घोसले में मास बाप बेटे रोते हुए गाव के जमीनदार के पास गए वो इन दोनों की सूरत से नफरत करते थे कई बार इन्हें अपने हाथों से पीच चुके थे चोरी करने के लिए वादे पर काम पर ना आने के लिए पूछा क्या है बे गिसुआ रोता क्यूं है अब तो तू कहीं देखलाई भी नहीं देता मालूम होता है इस गाव में रहना नहीं चाहता गीसु ने जमीन पर सिर रख कर आँखों में आशु भरे हुए कहा सरकार बड़ी विपत्ती में हूँ माधव की घरवाली रात को गुजर गई रात भर तडपती रही सरकार हम दोनों उसके सिरहने बैठे रहे दवा दारू जो कुछ हो सका सब कुछ किया मुदा वह हमें दगा दे गई अब कोई एक रो जो कुछ था वह सब तो दवा दारू में उठ गया सरकार ही की दया होगी तो उसकी मिट्टी उठेगी आपके सिवा किसके द्वार पर जाओं समीनदार साहब दयालू थे मगर गीसू पर दया करना काले कंबल पर रंग चड़ाना था जी में तो आया कै दे चल दूर हो यहा आज जब गर्स पड़ी तो आकर खुशामद कर रहा है हराम खोर कहीं का बदमाश लेकिन ये क्रोध्या दंड देने का आवसर ना था जी में कुर्ते होए दो रुपे निकाल कर फेक दिये मगर सांत्वना का एक शब्द भी मूँ से न निकला उसकी तरफ ताका तक नहीं ज जब जमीनदार साहब ने दो रुपे दिये तो गांव के बनिये महाजनों को इनकार का साहस कैसे होता गीसू जमीनदार के नाम का धिंधोरा भी पीठना खूब जानता था किसी ने दो आने दिये किसी ने चारे आने एक घंठे में गीसू के पास पांच रुपे की अच्छ रकम जमा हो गई, कहीं से अनाज मिल गया, कहीं से लकडी, और दोपहर को गीसु और माधव बाजार से कफन लाने चले, इधर लोग बांस वांस कातने लगे, गांव की नर्म दिल स्त्रियां आकर लाश देखती थी और उसकी बेकसी पर दो बूंद आंसु गिरा कर चली जाती थी, तीन, बाजार में पहुंचकर गीसु बोला, लकडी तो उसे जलाने भर को मिल गई है, क्यूं माधव, माधव बोला, हाँ, लकडी तो बहुत है, अब काफन चाहिए, तो चलो, कोई हलेकासा काफन ले ले, हाँ, और क्या, लाश उठते उठते रात हो जाएगी, रात क काफन कौन देखता है, कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जीतन धांकने को चित्रा भी न मिले, उसे मरने पर नया काफन चाहिए, काफन लाश के साथ जल ही तो जाता है, और क्या रखा रहता है, यही पाँच रुपे पहले मिलते, तो कुछ दवा दारू कर लेते, दो तरह के कपड़े, रेश्मी और सूती देखे, मगर कुछ जचा नहीं, यहां तक की शाम हो गई, तब दोनों न जाने किस देर्वी प्रेरना से एक मधुशाला के सामने जा पहुँचे, और जैसे किसी पूर्व निश्चित व्यवस्था से अंदर चले गए, वहां जरा दे और दोनों बरामदे में बैठकर शांतिपूर्वक पीने लगे, कई कुछ जियां ताबर तोर पीने के बाद दोनों सरूर में आ गए, गीसु बोला कफन लगाने से क्या मिलता, आखिर जली तो जाता, कुछ बहु के साथ तो न जाता, माधव आसमान की तरफ देखकर बोला मानो देवताओं को अपनी निश्पपता का साक्षी बना रहा हो, दुनिया का दस्तूर है, नहीं लोग बामनों को हजारों रुपे क्यों दे देते हैं, कौन देखता है, पर लोग में मिलता है या नहीं, बड़े आदमियों के पास धन है, फून के, हमारे पास फून कने को क्या है, लेकिन लोगों को जवाब क्या दोगे, लोग पूछेंगे नहीं, कफन कहां है, गीसु हंसा, आबे, क्या देंगे की रुपे कमर से खिसक गए, बहुत धून्धा, मिले नहीं, लोगों को विश्वास ना आएगा, लेकिन फिर वही रुपे देंगे, माधव भी हं इस अनपेक्षित सौभाग्य पर बोला, बड़ी अच्छी थी बेचारी, मरी तो खूब खिला पिलाकर, आधी बोतल से जियादा उल गई, गीसु ने दो सेर पूरी आमंगाई, चतनी, अचार, कलेजियां, शराभा खाने के सामने ही दूकान थी, माधव लापक कर दो पतल में सारे सामान ले आया, पूरा देर रुपया खर्च हो गया, सिर्फ थोड़े से पैसे बच रहे, दोनों इस वक्त इस शान में बैठे पूरियां खा रहे थे जैसे जंगल में कोई शेर अपना शिकार उड़ा रहा हो, न जवाब देही का खौफ था, न बदनामी की फिक् पहले ही जीत लिया था, गीशू दार्शनिक भाव से बोला, हमारी आत्मा प्रसन हो रही है तो क्या उसे पुन्ना होगा, माधव ने श्रद्धा से सिर जुका कर तस्दीक की जरूर से जरूर होगा, भगवान, तुम अंतर्यामी हो, उसे बैकुंठ ले जाना, हम दोनों व एक दिन वहां जाएंगे ही, गीशू ने इस भोले भाले सवाल का कुछ उत्तर ना दिया, वो परलोक की बाते सोचकर इस आनंद में बाधा ना डालना चाहता था, जो वहां हम लोगों से पूछे कि तुमने हमें कफन क्यू नहीं दिया तो क्या कहोगे, कहेंगे तुम्हार सिर, पूछेगी तो जरूर, तु कैसे जानता है कि उसे कफन न मिलेगा, तु मुझे ऐसा गधा समझता है, साथ साल क्या दुनिया में घास खोदता रहा हूं, उसको कफन मिलेगा और बहुत अच्छा मिलेगा, माधव को विश्वास ना आया, बोला कौन देगा, रुपे तो तुमने चट कर दिये, वो तो मुझे से पूछेगी, उसकी मांग में तो सेंदूर मैंने डाला था, कौन देगा, बताते क्यूं नहीं, वही लोग देंगे, जिन्होंने अब की दिया, हाँ, अब की रुपे हमारे हाथ ना आएंगे, जियों जियों अंधेरा बढ़ता और सितारों की चमक तेज होती थी, मधुशाला की रौनक भी बढ़ती जाती थी, कोई गाता था, कोई डींग मारता था, कोई अपने संगी के गले लिप्टा जाता था, कोई अपने दोस्त के मूँ में कुलहर लगाए देता था, वहां के वातावरन में सुरूर था, हवा म नशा, कितने तो यहां आकर एक चुलू में मस्त हो जाते थे, शराब से जियादा यहां की हवा उन पर नशा करती थी, जीवन की बाधाएं यहां खीच लाती थी और कुछ देर के लिए ये भूल जाते थे कि वे जीते हैं या मरते हैं, या न जीते हैं, न मरते हैं, और ये दोनों बाप बेटे अब भी मजे ले लेकर चुस्किया ले रहे थे, सबकी निगाहें इनकी और जमी हुई थी, दोनों कितने भाग्य के बली हैं, पूरी बोतल बीच में है, भर पेट खाकर माधव ने बची हुई पूरियों का पत्तल उठाकर एक भिखारी को दे दिया, जो खड़ा इनकी और भूखी आँखों से देख रहा था, और देने के गौरव, आनंद और उल्लास का अपने जीवन में पहली बार अनुभाव किया, गीसु ने कहा, ले जा, खूब खा और आशिरवाद दे, जिसकी कमाई है, वो तो मर गई, मगर तेरा आशिरवाद उसे जरूर पहुँचेगा, रोए रोए से आशिरवाद दो, बड़ी गाड़ी कमाई के पैसे हैं, माधव ने फिर आसमान की तरफ देख कर कहा, वो बैकुंट में जाएगी दादा, बैकुंट की रानी बनेगी, गीसु खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तेरता ह हुआ बोला, हाँ, बेटा बैकुंट में जाएगी, किसी को सताया नहीं, किसी को दबाया नहीं, मरते मरते हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई, वो न बैकुंट जाएगी तो क्या ये मोटे मोटे लोग जाएंगे, जो गरीबों को दोनों हाथों से खावर निराशा का दोरा हुआ, माधाव बोला, मगर दादा, बेचारी ने जिंदगी में बड़ा दुख भोगा, कितना दुख जेल कर मरी, वो आँखों पर हाथ रख कर रोने लगा, चीखे मार मार कर, गीसु ने समझाया, क्यूं रोता है बेटा, खुशो की वो माया जा मोह के बंधन तोड़ दिये, और दोनों खड़े होकर गाने लगे, चगेनी क्यूं नैना जमकावे, चगेनी, पियक कुरों की आँखें इनकी ओर लगी हुई थी और ये दोनों अपने दिल में मस्त गाये जाते थे, फिर दोनों नाचने लगे, उचले भी, कूदे भी, गि अब इने भी किये, और आखिर नशे में मदमस्त होकर वहीं गिरपड़ाई